हलो दोस्तो मैं रिष्यूटेक दिना दिन से और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप कैसे Windows 10 के Store App को Uninstall कर सकते हैं दूसरे Apps के जैसे आप Windows 10 के Store App को Easily Uninstall नहीं कर सकते हैं तो दोस्तो इसलिए मैं आपके लिए एक तर्कीब लाया हूँ जिससे आप Windows 10 Store app को uninstall कर पाएंगे चलिए देखते हैं कैसे सबसे पहले आपको एक free software डाउनलोड करना है जिसका नाम 10 Apps Manager है सबसे पहले आपको एक free software डाउनलोड करना है जिसका नाम है 10 Apps Manager जिसका लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा इसको एक बाद डाउनलोड करने के बाद इसे unzip कर लीजिए अब इसपे double click करके इसे run कर लीजिए अब आपके सामने 10 Apps Manager का main interface खुल जाएगा आपको यहाँ सबी Windows 10 Apps दिख जाएंगे जिनें आप uninstall कर पाएंगे यहाँ आपको store app भी दिखेगा इस पे आपको क्लिक करना है क्लिक करते ही आपको एक pop-up दिखेगा जिस पे लिखा होगा Are you sure you want to uninstall this app? अगर आप yes पे क्लिक कर देंगे तो store app अनिंस्टॉल हो जाएगा store app को अनिंस्टॉल करने का एक दूसरा तरीका भी है इसके बारे में जानने के लिए आप नीचे description में दिये गए URL पे क्लिक करिए तो दोस्तो इस तरह आप Windows 10 के store app को भी अनिंस्टॉल कर सकते हैं अगर आप कोई वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर करना ना भूले और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल टैग दिना दिन को सब्सक्राइब करें धन्यवाद